तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं ना, वो आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का चैप्टर नंबर सेवन है, जिसका नाम है o Sadanira. अच्छा, sadanira का मतलब आप लोग समझते हैं, सदा मतलब हमेशा और नीर मतलब जल, वाटर पानी, ठीक, यानी कि हमेशा जल से भरी रहने वाली नदी को ही बोलते हैं हम लोग sadanira. सदा जल से परिपूर्ण नदी sadanira कहलाती है। और इस चैप्टर में sadanira किस नदी को कहा गया है, तो गंडक नदी को कहा गया है। गंडक नदी एक ऐसी नदी जिसमें जल यानी कि पानी जो है ना, सदा यानी कि हमेशा परिपूर्ण रहती है, यानी कि हमेशा जल से भरी हुई नदी गंडक नदी को ही क्या कहा गया है, ओ वो sadanira कहा गया है। तो I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ये चैप्टर किस चीज़ के ऊपर लिखा गया है और इस चैप्टर में क्या-क्या बातें बताई गई हैं। आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये जो चैप्टर है ये गंडक नदी के ऊपर लिखा गया है। ये चैप्टर क्या है, एक निबंध है, याद रखना है। ये जो चैप्टर है एक निबंध है जो कि गंडक नदी के ऊपर लिखा गया है। और गंडक नदी को केंद्र बिंदु मानकर, यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये चैप्टर जो है ना, ये निबंध गंडक नदी के ऊपर ही लिखा गया है। गंडक नदी के बारे में ही बात की गई है, उसकी विशेषताएं, क्वालिटी बताई गई है, कमियाँ बताई गई हैं, सारी बातें जो है ना गंडक नदी के बारे में ही बताई गई है। लेकिन हाँ, गंडक नदी के आसपास के क्षेत्र के बारे में भी बताया गया है और ज़्यादातर चंपारण के क्षेत्र के, बिहार राज्य का एक क्षेत्र है अभी जो कि डिस्ट्रिक्ट बन चुका है चंपारण, ठीक, उसी की मतलब चंपारण की भूमि की धरती के बारे में इस चैप्टर में ज़्यादातर बातें की गई हैं, क्योंकि ये जो गंडक नदी है sadanira, वो चंपारण से होकर ही गुजरती है, ठीक है। तो जिस क्षेत्र से नदी होकर गुजरती है ना, वहाँ का ज़मीन जो है ना उपजाऊ होता है, तो इसीलिए चंपारण की धरती, वहाँ की भूमि के बारे में इस चैप्टर में ज़्यादा विशेषताएं बताई गई हैं। चैप्टर के जो लेखक है ना Jagdishchandra Mathur, याद रखना है, ये उन्नीस सौ बासठ में बिहार राज्य के चंपारण क्षेत्र में गए रहते हैं और वहीं पर जाकर चंपारण के नज़ारे को देखते हैं, वहाँ की प्रकृति को देखते हैं, वहाँ के दृश्य को देखते हैं, ठीक है, गंडक नदी के आसपास के क्षेत्र को देखते हैं और उसी दृश्य को याद करके गंडक नदी के बारे में सारी विशेषताएं, वहाँ चंपारण की भूमि के बारे में सब कुछ जो है ना वो लिख कर बताते हैं निबंध के तौर पर। देखिए, निबंध ज़्यादातर शॉर्ट कितना होता है, मतलब एक से दो पेज। ये चैप्टर कम से कम एक से दो पेज रहता तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस चैप्टर इतना ज़्यादा लंबा है ना कि स्टूडेंट देखकर उनको चक्कर ही आने लगता है, घबरा जाते हैं पूरा, अब क्या किया जाए। और थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड भी है, कहानी रहता है, कितना भी लंबा रहता है तो पढ़ने में मतलब उतना दिक्कत महसूस नहीं थी, आदमी बोर नहीं होता है। लेकिन ये एक निबंध है जो कि गंडक नदी के ऊपर लिखा गया है और निबंध में भी ये छोटा नहीं है, एक दो पेज का नहीं है, बल्कि आठ नौ पेज का है। तो इतने लंबे निबंध को पढ़ते पढ़ते स्टूडेंट बोर हो जाता है, दिमाग ख़राब हो जाता है उसका।
तो इतने लंबे चैप्टर को निचोड़ निकाल कर एकदम शॉर्ट करके मैं तैयार की हूँ ताकि आप लोग का समय कम लगे। सोचिए कितना मेहनत लगा होगा, बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है इतने लंबे चैप्टर को शॉर्ट करके तैयार करने में, पूरा निचोड़ निकाल कर। और सिर्फ आप लोग कहते हैं कि क्यों नहीं आ रहा है चैप्टर नंबर सेवन का वीडियो, क्यों नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है। सोचिए आठ नौ पेज का अगर चैप्टर है इतना लंबा, तो उसको शॉर्ट करके मैं एक दो पेज का तो बना ही सकती हूँ, तो एक आप बोल सकते हैं डेढ़ दो पेज का हुआ है, ठीक, पूरा शॉर्ट करके, और जिसमें हर एक पॉइंट है, जितना भी इस चैप्टर में दे दिया गया है, जितना भी बातें बताई गई हैं sadanira चंपारण की भूमि के बारे में, हर एक पॉइंट को मैं डाल दी हूँ। और इसको पढ़ लेने के बाद आप लोगों का समय तो कम लगेगा ही, और कम समय में आप लोग पूरा चैप्टर भी कंप्लीट कर लेंगे, कोई भी पॉइंट भी नहीं छूटेगा। उसके साथ साथ कोई भी क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में इस चैप्टर से रिलेटेड पूछ दे, चाहे ऑब्जेक्टिव में पूछे, सब्जेक्टिव में पूछे, कोई भी क्वेश्चन पूछ दे, आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, हर एक पॉइंट डाल दी हूँ, ठीक। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, फटाफट इस चैप्टर को पढ़ लेते हैं, ठीक। उसके बाद से मैं Jagdishchandra Mathur जो कि लेखक है, इनके बारे में जितना भी डिटेल्स बताया गया है उन सभी चीज़ों को आप लोगों को समझा दूंगी, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं इस चैप्टर को, ठीक। ध्यान से आप लोग को देखना है और मैं आप लोग को समझाऊंगी, तो ध्यानपूर्वक आप लोग को समझना है, ठीक। तो चलिए,
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का चैप्टर स्टार्ट हो रहा है और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि चैप्टर का नाम ऑलरेडी लिखा हुआ है यहाँ पर o Sadanira, ठीक। तो चलिए इतने लंबे चैप्टर को मैं इतने मेहनत और मशक्क़त के बाद शॉर्ट करके एकदम निचोड़ निकाल कर तैयार की हूँ, उसको फटाफट समझ लेते हैं बहुत ही कम समय में। तो देखिए शुरुआत में लिखा गया है कि o Sadanira निबंध का संबंध गंडक नदी और चंपारण की भूमि से है। ये तो मैं आप लोग को अभी बताई कि o Sadanira ये जो निबंध है, ये जो चैप्टर है, ये किसके ऊपर लिखा गया है, तो गंडक नदी के ऊपर लिखा गया है और गंडक नदी के आसपास के क्षेत्र के बारे में बताया गया है और ज़्यादातर चंपारण की भूमि के बारे में, क्योंकि चंपारण की भूमि से ही होकर गंडक नदी गुजरती है, इसीलिए ज़्यादातर चंपारण की भूमि के बारे में बात की गई है, ज़मीन के बारे में और गंडक नदी के बारे में, ठीक। तो आप यूँ कह सकते हैं कि o Sadanira निबंध का संबंध गंडक नदी और चंपारण की भूमि से है, ठीक।
आगे है कि बिहार के उत्तर पश्चिम कोण में चंपारण क्षेत्र की भूमि पुरानी भी है और नवीन भी। ये तो आप लोग के चैप्टर के शुरुआत में ही लिखा गया है, आप लोग देख सकते हैं अगर आप लोग के पास बुक है तो ये बात चैप्टर के शुरुआत में ही लिख दी गई है कि बिहार के उत्तर पश्चिम कोण में ना चंपारण क्षेत्र की जो भूमि है, ज़मीन, वो पुरानी भी है और नवीन भी, यानी कि नई भी है। चंपारण का जो ज़मीन है जो पुराने समय से चलते चला आ रहा है सदियों से, वो तो पुराना है ही है, उसका बात हटाइए, लेकिन चंपारण का जो ज़मीन काफ़ी डेवलप किया है, काफ़ी डेवलपमेंट हुआ है, वो ज़मीन अब नवीन बन चुका है, नया बन चुका है, ठीक है। और इसीलिए चंपारण क्षेत्र में नई और पुरानी दोनों तरह की ज़मीन आप लोगों को देखने को मिलेगी। यहाँ तक कि चंपारण में काफ़ी बदलाव हुआ है, ठीक है। और ज़्यादातर नदियों में, क्योंकि आप देख सकते हैं चंपारण में जो गंडक नदी चंपारण क्षेत्र से होकर गुजरती है और मतलब चंपारण की जो नदी है उनमें काफ़ी बदलाव हुआ है पहले की अपेक्षा, अब उन नदियों से बाढ़ आने की संभावना बहुत ज़्यादा है।
आज से कई सौ साल पहले, यानी कि आप इस तरह बोल सकते हैं ढाई हज़ार वर्ष पहले, आज से ढाई हज़ार साल पहले नदियों से बाढ़ आने की जो संभावना थी ना वो बहुत कम थी। मतलब नदियों से बाढ़ पहले बहुत कम आया करता था आज से ढाई हज़ार साल पहले। देखिए लिखा भी गया है अगले पॉइंट में, आप लोग देख सकते हैं, एक मिनट, हाँ देखिए लिखा गया है कि ढाई हज़ार वर्ष पहले जब गौतम बुद्ध ने इन नदियों के किनारे किनारे पाटलिपुत्र से मल्लों, मौर्य और शाक्य को उपदेश देने जाया करते थे ना, तब ये नदियाँ संयमित थी और वहाँ घना जंगल भी था। ढाई, आज से ढाई हज़ार साल पहले गौतम बुद्ध नदियों के किनारे किनारे कहाँ से, तो पाटलिपुत्र से मल्लों और मौर्य शाक्य को उपदेश देने जाया करते थे। तो उस वक्त नदियाँ संयमित थी, उस वक्त नदियों से बाढ़ बहुत कम आया करता था। क्यों? क्योंकि उस वक्त घना जंगल था। घना जंगल रहने की वजह से, ज़्यादा पेड़ पौधे रहने की वजह से जो नदी की जल की धारा है वो पेड़ पौधे के जड़ से रुक जाया करती थी, ठीक है। इसीलिए नदियों से बाढ़ आने की संभावना बहुत कम हुआ करती थी आज से ढाई हज़ार साल पहले, बहुत कम आया करती थी नदियों से बाढ़, ठीक है, क्योंकि घना जंगल था। अब जो है ना धीरे धीरे घना जंगल कटते चला गया। देखिए लिखा गया है अगले पॉइंट में कि पिछले छः सात सौ सालों में महावन जो चंपारण से गंगा तक फैला हुआ था वो कटता चला गया, ठीक है। पिछले छः छः सात सौ, छः नहीं तो सात सौ साल पहले महावन जो घना जंगल था, महावन था, महाजंगल, ठीक है, वो चंपारण से गंगा तक फैला हुआ था, वो महावन, वो घना जंगल कटते चला गया और इसीलिए नदियों से बाढ़ आने की संभावना बढ़ते चली गई, ठीक है। और देखिए ये सिलसिला कब से शुरू हुआ जंगल कटने का, आगे लिखा भी गया है, लिखा गया है कि एक मिनट इसको और जूम कम कर दे, हाँ लिखा गया है कि यहाँ बारहवीं सदी से लगभग 300 वर्ष तक कर्णाट वंश का राज्य था। ये तो आप लोग जानते ही होंगे, चंपारण के उस क्षेत्र में बारहवीं सदी से लगभग 300 साल तक कर्णाट वंश का राज्य था और उसी वंश का एक राजा था, क्या नाम था उसका, हरि सिंह देव, ठीक है। तो हरि सिंह देव को ना 1325 ईस्वी में मुसलमान आक्रमणकारी गयासुद्दीन तुगलक का मुकाबला करना पड़ा। हरि सिंह देव को 1325 ईस्वी में मुसलमान आक्रमणकारी था गयासुद्दीन तुगलक, उसका मुकाबला करना पड़ा और गयासुद्दीन तुगलक की जो सेना थी वो जंगल के किनारे खड़ी थी और एक तरह से हरि हरि सिंह देव के लिए एक रक्षा का कवच बनकर खड़ा था वो महावन, वो घना जंगल, ठीक है। हरि सिंह देव का किला उस जंगल जो था ना, वो घना जंगल, जंगल के उस पार था। एक तरह से जंगल दीवार का काम कर रहा था। दीवार के इस पार इंसान को, दीवार के उस पार जो इंसान है दिखाई नहीं ना देगा, मतलब दीवार के आर पार दिखाई नहीं देता है। उसी तरह दीवार के इस पार था राजा हरि सिंह देव का, मान लीजिए ये घना जंगल है, ठीक है, घना जंगल के इस पार राजा हरि सिंह देव का किला था और इधर जो है ना गयासुद्दीन तुगलक की सेना खड़ी हुई थी। तो एक तरह से ये जंगल जो है ना, घना जंगल, दीवार का काम कर रहा था, रक्षा कवच का काम कर रहा था हरि सिंह देव के लिए, ठीक। तो अब गयासुद्दीन तुगलक को तो यहाँ पर अब ध्यान से समझिए, गयासुद्दीन तुगलक को तो राजा हरि सिंह देव पर आक्रमण करना था, तो वो क्या किया, वो अपना तलवार निकाला और खचाखच ये जितना भी यहाँ पर वन था, जंगल था, जंगल के पेड़ पौधे सबको काटना शुरू कर दिया। उसकी जितनी भी सेना थी, हजारों करोड़, हजारों लाखों की संख्या में सेना लेकर आया था, सबसे बोल दिया कि खचाखच काट डालो, ठीक। उसके बाद से क्या हुआ, इस लड़ाई में राजा हरि सिंह और गयासुद्दीन तुगलक की लड़ाई में क्या हुआ, ये बीच का जो वन है वो कटता चला गया। और उसी वक्त से जो है ना, देखिए लिखा गया है, हजारों तलवारें घने वृक्ष के वृक्षों, घने वन के वृक्षों पर टूट पड़ी। हजारों तलवारें जो है ना, घनों वो वन जो था जंगल, उसके वृक्षों पर टूट पड़ी और हरि सिंह देव को नेपाल भाग जाना पड़ा। हरि सिंह बेचारे अब क्या करते, जो गयासुद्दीन तुगलक जो है ना वो भारी पड़ गया हरि सिंह देव पर, तो हरि सिंह देव को नेपाल भाग जाना पड़ा। तब से जंगल जो कटने शुरू हुए तो कटते ही आ रहे हैं और उसी वक्त से जंगल कटना शुरू हुआ जो कि अब तक कटते ही आ रहा है और जिसकी धरती अब उपजाऊ मिलती है। और वही जंगल कटता चला गया और वहाँ की अब जंगल ख़त्म हो जाएगा तो वहाँ पर सिर्फ ज़मीन ही ना बचेगा, तो ज़मीन उपजाऊ थी वहाँ की और वहाँ पर फसल उगा उगाई जाने लगी। अब देखिए आगे क्या लिखा गया है कि इस धरती के निवासी भी प्राचीन और नवीन के मिश्रण हैं, ठीक है। ये जो चंपारण की धरती है, यहाँ के निवासी भी, रहने वाले लोग भी प्राचीन और नवीन के मिश्रण है, यानी कि पुराने और नए के मिश्रण है। यहाँ पर भी, इस धरती पर भी, चंपारण की धरती पर भी नए लोग आए। जब चंपारण की धरती पर जो घना जंगल फैला हुआ था, उस घना जंगल की अंधाधुंध कटाई हो गई, ठीक है, और वहाँ की धरती उपजाऊ हो गई ना, तो अब उस धरती पर फसल उपजाने के लिए बाहर से लोग आने लगे, बाहर से मतलब दूसरे जगह के जातियों को बुलाया जाने लगा। देखिए लिखा गया है क्योंकि इस धरती को जोतने के लिए बाहर से हाथ आने लगे, यानी कि बाहर से लोगों को लोग आने लगे, ठीक है। और इनको बुलाया करते थे कौन, अंग्रेज़। देखिए आगे लिखा भी गया है, यहाँ तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इस धरती के निवासी जो है ना, रहने वाले प्राचीन और नवीन, जो इस धरती पर पहले से रहते थे वो तो पुराने थे, ठीक, और जो लोग नए आए इस धरती पर फसल उपजाने के लिए वो नए निवासी बन गए इस धरती के। तो नए और पुराने निवासी जो है ना इस धरती पर रहे, अभी भी रहते हैं, ठीक है, तो वही बोला गया है। अब देखिए पिछले पाँच सात सौ वर्षों में थारू और धांगड़ जातियाँ यहाँ आकर बसी जो अपने आप को आदिवासी नहीं मानती थी। पिछले पाँच सात सौ वर्षों में, सालों में थारू और धांगड़ जातियाँ, याद रखिएगा, थारू और झांग धांगड़ जातियाँ इस चंपारण की धरती पर आकर बसी जो अपने आप को आदिवासी नहीं मानती थी, ठीक है। थारू शब्द जो है ना वो थार से आया है, निकला है। थारू शब्द जो है वो थार से निकला है, जो कि राजस्थान से निकला माना जाता है। राजस्थान से निकला ये शब्द थार, से क्या बना है, थारू बना है। ये याद रखना है, ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है, ठीक है। तो ये थारू और धांगड़ जातियों को जो है ना नील की खेती के सिलसिले में बुलाया गया था चंपारण की धरती पर, ठीक। नील की खेती के सिलसिले में दक्षिण बिहार के छोटा नागपुर पठार से धांगड़ों को 18वीं शताब्दी के अंत में लाया गया, ठीक है। नील की खेती आप लोग जानते हैं, तीन कटिया पद्धति, बीस कट्ठा में तीन कट्ठा जो है ना नील, नील बोना पड़ता था, नील की खेती करना पड़ता था, ठीक है। ये गांधी जी इस तीन कटिया पद्धति को ख़त्म किए थे, ये आप लोग को पढ़ना है। चलिए हम लोग सीक्वेंस में पढ़ते हैं ता, ताकि हर एक चीज़ आप लोग को समझ में आ जाए, ठीक है। तो नील की खेती जो है ना, नील की खेती के सिलसिले में धांगड़ जातियों को कब बुलाया गया था, तो 18वीं शताब्दी के अंत में। और जब ये आए और नील की खेती को ज़बरदस्ती करवाया जाता था, अंग्रेज जो है ना करवाते थे ज़बरदस्ती, और उसी वक्त से जब से ये धांगड़ जाति चंपारण की धरती पर आए और इनको नील की खेती करवाया जाने लगा, और उसी वक्त से ये अंग्रेज़ों के लंबे समय तक गुलाम बने रहे और मतलब लंबे समय तक ये गुलाम का जीवन बिताएं, ठीक है। और देखिए ओराव भाषा में धांगड़ शब्द का अर्थ होता है भाड़े का मजदूर। याद रखिएगा धांगड़ का अर्थ क्या होता है ओराव भाषा में, भाड़े का मजदूर। यानी कि ये धांगड़ जाति के जितने भी लोग थे ना वो भाड़े के मजदूर थे, यानी कि भाड़े पर इन मजदूरों को कहीं पर भी ले जाकर आप काम करवा सकते थे। और इसीलिए अंग्रेज जो है ना इन धांगड़ों को यानी कि भाड़े के मजदूरों को भाड़े पर लेकर आए थे चंपारण की भूमि पर नील की खेती करवाने के लिए, ठीक है। और ये आए धांगड़ और यहाँ पर आकर लंबे समय तक इन अंग्रेज़ों के गुलामी सहते रहे और गुलामी का जीवन लंबे वर्षों तक, कई सालों तक बिताए। और यह आपस में ओराव भाषा में बात करते थे। याद रखिएगा धांगड़ जो है ना, धांगड़ जाति के जितने भी लोग वो आपस में ओराव भाषा में बात करते थे, लेकिन अगर दूसरों से बात करनी होती थी ना तो भोजपुरिया नहीं तो मधेसी भाषा में बात करते थे, भोजपुरिया नहीं तो मधेसी भाषा में बात करते थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा गया है कि दक्षिण बिहार के गया जिले से भूइयां लोग जो मुसहर वर्ग के अंग थे, ठीक है, दक्षिण बिहार के गया जिले से भूइयां लोग जो मुसहर वर्ग के एक अंग थे, तो उन लोगों को बुलाया गया नील की खेती के लिए हिमालय के इस तलहटी में लाए गए। हिमालय की इस तलहटी में भूइयां लोगों को लाया गया, ठीक है। पिछले 10-12 वर्षों में एक नया त्रस्त समुदाय पूर्वी बंगाल के शरणार्थी भी यहाँ आए थे। याद रखिएगा पिछले 10-12 वर्षों में एक नया त्रस्त समुदाय पूर्वी बंगाल के शरणार्थी, शरणार्थी कहते हैं जो शरण लेने के लिए आते हैं, ठीक। तो पूर्वी बंगाल से लोगों को बुलाया गया था जो कि शरणार्थी थे, वो यहाँ पर आए थे। और यहाँ तक कि जमींदार, हरिजन, मजदूर, आदिवासी, ब्रिटिश साम्राज्य सभी को इस ज़मीन, इस भूमि ने आश्रय दिया। चंपारण की भूमि ने सभी को आश्रय दिया था, जमींदार, हरिजन, मजदूर, आदिवासी, ठीक, ब्रिटिश साम्राज्य, अंग्रेजों को भी शरण दिया था, आश्रय दिया था इस भूमि ने। और थारुओं की, देखिए अब आगे थारुओं और धांगड़ों के, मतलब थारू और धांगड़ जाति के बारे में बताया गया है लंबा चौड़ा। चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ। लिखा गया है कि थारुओं की अनुपम गृहकला, धांगड़ों का नर्तन और पूर्वी बंगाल के पुनर्वासित किसानों के करुण कीर्तन। चीज़ आप लोगों को याद रखना है, यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ देता है। थारुओं की मशहूर क्या थी? तो अनुपम गृहकला, मतलब थारू जनजाति के जितने भी लोग थे ना, वो अनुपम गृहकला में बहुत ज़्यादा माहिर थे, ठीक है। उनका काम ही था गृह कला करना, मतलब घर पर वो नई नई चीज़ें बनाते थे, टोकरी वगैरह बनाना, पर्दा वगैरह बनाना, वो आप बोल सकते हैं हाथ पंखा बनाना, ये सारा चीज़ जो है ना उनकी गृह कला फेमस थी थारू जनजाति की। और धांगड़ों का नर्तन यानी कि नृत्य और पूर्वी बंगाल के पुनर्वासित किसानों की करुण कीर्तन, ये याद रखना है, ठीक है। तो आगे क्या लिखे हैं देखिए लेखक, मेरे अनुरोध पर एक देहाती प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था। यहाँ पर बोल रहे हैं लेखक, इस चैप्टर के जो राइटर हैं वो बोल रहे हैं कि मेरे अनुरोध करने पर एक देहाती प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था। तथापि थारुओं की कला उनके दैनिक जीवन का अंग है। थारू जनजाति के जितने भी लोग हैं ना, थारुओं की कला, उनकी जो भी कला है, स्किल्स है, उनके दैनिक जीवन का अंग है। उनको वो जो भी टोकरियाँ वगैरह बनाती हैं लोग, या फिर जो भी आप बोल सकते हैं हैंड फैन, हाथ पंखा जो भी जो पहले देहात के समय लोग बनाया करते थे ना, तो वो चीज़ जो कला थी ना, वो उनके दैनिक जीवन का अंग था, ठीक। और धान रखने के लिए कई तरह के रंगों और डिजाइनों के साथ बनाया गया सिक का पात्र बनाया जाता था, ठीक है। जो है ना थारू जनजाति के लोग वो धान रखने के लिए कई तरह के रंगों और डिजाइनों का सिक का पात्र बनाया करते थे, ठीक, सिक का पात्र, ठीक। और सिक की रंग बिरंगी टोकरी के किनारे सीप की झालर लगाई जाती थी। ये सब पहले के ज़माने में दे मतलब अभी भी बनाया जाता है, कहीं देहाती गांव एरिया जो होता है ना, वहाँ पर भी अभी बनाया जाता है। उसको गांव देहात में दौरी बोला जाता है, दौरी वगैरह बनाने का काम। और वो पर्दा जो होता है ना, उस पर डिजाइन हाथ का वो आप बोल सकते हैं सुई से बना बना कर, ठीक है। तो वो सारा काम जो था गृह कला, वो सारा काम थारू जनजाति का था, उनका दैनिक जीवन का ये अंग था। सीप की रंग बिरंगी वो टोकरी बनाया करती थी जिसमें सीप की झालर लगी हुई रहती थी। झोपड़ी में प्रकाश के लिए कलापूर्ण दीपक सौंदर्य एवं उपयोगिता का अद्भुत मिश्रण दिख पड़ता था, ठीक है। झोपड़ी में प्रकाश के लिए दीपक जो बनाया जाता था ना, वो दीपक भी कलापूर्ण होता था, दीपक को भी बहुत ही अच्छी तरीके से बनाया जाता था। सौंदर्य और उपयोगिता का अद्भुत दृश्य था उस वक्त। और हर पत्नी दोपहर का खाना लेकर पति के पास खेत में जाती थी। और वैसे जैसे कि पहले के ज़माने में ऐसा होता था ना कि पति खेत में काम कर रहा होता था और दोपहर में पत्नी खाना बनाकर, जो नई नवेली दुल्हन होती है वो
पहले होती, मतलब पहले ऐसा होता था कि उसको खाना बनाकर और दोपहर के समय वो क्या कर लेना है, पीढ़ा सर पर रख लेती थी और उसी पर वो जो टोकरी बना रहता था वो रख लेती थी, उसी में खाना वगैरह रखकर और लेकर जाती थी अपने पति के लिए खाना लेकर, ठीक। तो गांव के जितने भी लोग रहते थे वो देखकर मतलब ऐसा मालूम चल जाता था कि कोई नई दुल्हन आई है। तो ये उस वक्त का नियम आप बोल सकते हैं, नियम था, ठीक। आगे देखिए क्या लिखा गया है, धांगड़ों का सामाजिक जीवन अधिक प्रखर और उल्लासपूर्ण है। धांगड़ों का जो सामाजिक जीवन था वो अधिक प्रखर और उल्लासपूर्ण था, मतलब आप बोल सकते हैं हमेशा हंसी खुशी में जीना, उनकी ज़िंदगी बिताना, यही मतलब धांगड़ों का सामाजिक जीवन था, आप बोल आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। स्त्री पुरुष दोनों ढलती शाम के मंद प्रकाश में सामूहिक नृत्य करते थे। धांगड़ जाति के जितने भी लोग थे ना, वो चाहे स्त्री हो या फिर पुरुष हो, दोनों मिलकर, स्त्री पुरुष दोनों ढलती शाम के मंद प्रकाश में सामूहिक नृत्य करते थे, यानी कि सब लोग एक साथ मिलकर नृत्य करते थे। और ओराव नृत्य से मिलते जुलते ही ये नृत्य होते थे, ओराव नृत्य से मिलते जुलते ये नृत्य हुआ करते थे, ये भी ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, ठीक। धांगड़ों के, हाँ यहाँ पर बोला जा रहा है कि ओराव नृत्य से मिलते जुलते नृत्य होते थे धांगड़ों के नृत्य, ठीक। और मर्द अपने हाथ, दाहिने हाथ में रंगीन रुमाल लिए हुए उसे हिलाते जाता, ठीक है, ऐसे होता है ना, हाथ में रंगीन रुमाल लेकर हिलाते करना और नृत्य करना, वैसे लोग पहले करते थे। और यह नेपाल का प्रभाव जान पड़ता था, ऐसा लगता था कि नेपाल का प्रभाव इन लोगों पर पड़ा है, ठीक। उसी तरह पूर्वी बंगाल के कीर्तन गंभीर विषादपूर्ण स्रोत बह निकला था, ठीक। और आगे बढ़ते हैं फटाफट, बहुत ही लंबा चैप्टर है ये, तो मैं इसको शॉर्टकट की हूँ, फिर भी ये आप लोगों को थोड़ा लंबा दिख रहा होगा, ठीक है। बेतिया राज, क्योंकि ये आप बोल सकते हैं कम से कम आठ पेज का है, ठीक, तो इतने लंबे चैप्टर को शॉर्टकट कर करके बनाया जाएगा तो कम से कम एक दो पेज का तो हो सकता है ना, तो उस तरह आप समझ सकते हैं कि ये थोड़ा लंबा है, ठीक। बेतिया राज की ज़मींदारी में तो अंग्रेज़ ठेकेदार बन गए, ठीक है, बेतिया राज की ज़मींदारी में अंग्रेज़ ठेकेदार बन गए। बहुत कम अदायगी पर हज़ारों एकड़ ज़मीन जो है ना इन गोरे ठेकेदारों ने ली। हाँ, यहाँ पर बोला जा रहा है कि बहुत कम अदायगी पर हज़ारों एकड़ की ज़मीन जो है ना इन गोरो ठेके गोरे ठेकेदारों ने ले ली, ये अंग्रेज़ ले लिए बहुत कम अदायगी पर। और ठेठ देहात में उनकी भव्य कोठियाँ खड़ी हो गई। देहात में ये जो अंग्रेज़ है अपने भव्य भव्य कोठियाँ यानी कि झोंपड़ियाँ वगैरह बनवा लिए और किसानों से ज़बरदस्ती नील की खेती कराई गई। और हर बीस कट्ठा ज़मीन में तीन कट्ठा नील की खेती हर किसान को रखना लाजमी था, ठीक है। ये कि अंग्रेज़ों का एक आप बोल सकते हैं नियम बन गया था, वो ज़बरदस्ती नील की खेती करवाते थे किसानों से। बीस कट्ठा खेत पर बीस कट्ठा ज़मीन में तीन कट्ठा जो ज़मीन है उस पर नील की खेती करना लाजमी था, किसी भी हाल में तीन कट्ठा ज़मीन पर नील की खेती करना है, ठीक है। और ये किसानों से ज़बरदस्ती करवाया जाता था, ठीक। बीसवीं सदी में तिनकटिया से छूट पाने के लिए किसानों को मजबूर किया गया कि वह मोटी रकमें गोरे ठेकेदारों के दे दें, ठीक। ये तीन इसी को तिनकटिया पद्धति कहा जाता है। बीस कट्ठा ज़मीन में तीन कट्ठा जो ज़मीन है अंग्रेज़ नील की खेती करवाने के लिए किसानों को मजबूर कर देते, तो किसान जो है ना तीन कट्ठा ज़मीन में नील की खेती करते थे। इसी पद्धति को तिनकटिया पद्धति कहा गया, जिसको गांधी जी ने हटाने का प्रयास किया था और गांधी के गांधी जी की वजह से ही जो है ना तिनकटिया पद्धति खत्म हुई जब वो आए थे चंपारण की भूमि पर। तो ठीक, तो वही बोला जा रहा है कि बीसवीं शताब्दी बीसवीं सदी में तिनकटिया तिनकटिया से छूट पाने के लिए किसानों को मजबूर किया गया कि वह मोटी रकमें गोरे ठेकेदारों को दे दे। मतलब किसानों को मजबूर किया कि किया गया कि अगर तुम तिनकटिया से छूट पाना चाहते हो ना तो तुम्हारे पास जितने भी मोटी रकमें हैं वो तुम हम लोगों को दे दो, ये अंग्रेज़ लोग मजबूर किए, ठीक है। और आगे देखिए क्या लिखा गया है, जिस रास्ते पर साहब की सवारी जाती उस पर हिंदुस्तानी अपने जानवर नहीं ले जा सकते थे। जिस रास्ते पर बड़े-बड़े अंग्रेज जो थे साहब की सवारी जाती थी ना, तो उस रास्ते पर हिंदुस्तानी अपने जानवर नहीं ले जा सकते थे। यदि किसी रैयत के यहाँ उत्सव या शादी विवाह होते तो साहब के यहाँ नजराना भेजना पड़ता था। किसी भी रैयत के यहाँ, किसी भी किसान के यहाँ, ठीक है, शादी विवाह होता, किसी भी आ, किसी के बच्चे का यानी किसी के पुत्र या फिर पुत्री का विवाह होता तो साहब के यहाँ नजराना भेजना पड़ता था। साहब बीमार पड़ता तो रैयत से इलाज के लिए वसूली होती थी। अगर अंग्रेज साहब जो है ना बीमार पड़ते तो रैयत से ही इसका इलाज मतलब उसके इलाज के लिए पैसा वसूली किया जाता था। साहब हाथी खरीदता तो रैयत को अपनी गाड़ी कमाई में से कुछ ना कुछ देना पड़ता था। जो अंग्रेज़ लोग थे, अंग्रेज़ के साहब, वो हाथी भी खरीदते थे तो रैयत से ही, किसानों से ही, गाँव के लोगों से ही वो क्या करते थे, पैसे लेते थे, ठीक। तो ये सारी बात थी, इतना शोषण किया जाता था, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अमोलवा कोठी के साहब का नाम था एमन, ये याद रखिएगा। अमोली अमोलवा कोठी के साहब थे जिनका क्या नाम था, एमन। और ये आप बोल सकते हैं थोड़ा ये मेंटली आप बोल सकते हैं डिस्टर्ब था। किसी भी रैयत की झोपड़ी में आग लगा देता था, किसी को जेल में ठूस देने का इसका रोज का काम था, ठीक है। इसका थोड़ा माइंड आप बोल सकते हैं खिसका हुआ था, ठीक है। उन्नीस सौ सत्रह की अप्रैल माह में चंपारण की धरती पर गांधी जी का आगमन हुआ, ठीक। ये याद रखना है, अमोलवा कोठी के साहब का क्या नाम था, एमन। हो सकता है कि ऑब्जेक्टिव में पूछ दे, ठीक है। और उन्नीस सौ सत्रह में के अप्रैल माह में, याद रखना है, उन्नीस सौ सत्रह के अप्रैल माह में चंपारण की धरती पर गांधी जी का आगमन हुआ, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद जो है ना गांधी जी के बारे में हर एक चीज़ डिटेल्स से बताए हैं, ठीक है।
बहुत ही अच्छे तरीके से गांधी जी के बारे में बताए हैं कि किस तरह गांधी जी चंपारण की धरती पर आए और कैसे तिनकठिया पद्धति को ख़त्म किए, ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा बताया गया है। ठीक है, और देखिए उन्नीस सौ बासठ में लेखक चंपारण की उसी धरती पर गए जहां गांधी जी ने सन 1917 का अभियान किया था। उन्नीस सौ बासठ में इस चैप्टर के जो राइटर हैं लेखक Jagdishchandra माथुर, वो चंपारण के उसी धरती पर गए जहां गांधी जी ने सन 1917 का अभियान किया था। जिस जगह पर 1917 में गांधी जी आए थे ना, उसी जगह पर उन्नीस सौ बासठ में इस चैप्टर के लेखक गए थे। और लेखक को मोतिहारी में मिले थे श्री राम दयाल शाह, जो कि गांधी जी के रहने, रहने सहने का प्रबंध करते थे। ठीक है, याद रखिएगा, लेखक जब गए थे ना उन्नीस सौ बासठ में चंपारण में, तो मोतिहारी में मिले थे श्री राम दयाल शाह, जो कि गांधी जी के रहने सहने का प्रबंध किए थे उस वक्त 1917 में जब गांधी जी आए थे तो। और उसके बाद से एक और इंसान से मुलाकात हुई थी लेखक की, श्री हरिवंश सहाय, जो गांधी जी के साथ मुजफ्फरपुर से मोतिहारी तक यात्रा किए थे और वकील के तौर पर सलाहकार का भी काम किए थे गांधी जी के लिए। कौन? श्री हरिवंश सहाय। तो इन दोनों लोगों से मुलाकात हुई थी किसकी? इस चैप्टर के जो लेखक हैं उनसे इन दोनों लोगों की मुलाकात हुई थी और ये दोनों लोग गांधी जी से ऑलरेडी मिल चुके थे 1917 में। ठीक, तो जब उन्नीस सौ बासठ में लेखक गए, इस चैप-, इस चैप्टर के जो राइटर हैं वो गए उन्नीस सौ बासठ में, तो इन दोनों लोगों से मुलाकात हुई, श्री राम दयाल शाह और श्री हरिवंश सहाय से मुलाकात हुई, जो कि गांधी के साथ, गांधी जी के साथ ये मिल चुके थे। आगे बढ़ते हैं, वापस लौटने पर मुजफ्फरपुर में श्री राम नवमी प्रसाद से मुलाकात हुई। वापस लौटने पर इस चैप्टर के जो राइटर है, लेखक, उनकी मुलाकात किससे हुई? श्री रामनवमी प्रसाद से हुई। ठीक, तेजस्वी किसान राजकुमार शुक्ला के आग्रह पर ही गांधी जी ने चंपारण जाना स्वीकार किया, जिनकी मृत्यु उन्नीस सौ अड़तीस के आसपास में हुई थी। तेजस्वी किसान था जिसका नाम था राजकुमार शुक्ल। ठीक है, ये जो है ना, इसी के आग्रह पर गांधी जी चंपारण में आए थे। ठीक है, यही जाकर गांधी जी को बोला था कि आप हमारे चंपारण की भूमि पर आइए। ठीक है, वहाँ पर लोग जो है ना तिनकटिया पद तिनकटिया पद्धति से परेशान हो चुके हैं, तो आप हमारी मदद कीजिए। तो गांधी जी आए थे राजकुमार शुक्ल के आग्रह पर। उन्नीस सौ अड़तीस में जो है ना राजकुमार शुक्ल का इंतकाल हो गया था, इसी के आसपास आप बोल सकते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। मैं अमोलवा गांव के निकट भितिहरवा गांव में गया, जहां सन सत्रह में एमन साहब की तोती तूती बोलती थी। यहाँ पर बोल रहे हैं इस चैप्टर के जो लेखक हैं वो बोल रहे हैं कि मैं अमोलवा गांव के निकट भितिहरवा गांव में गया, जहां उन्नीस सौ सत्रह में एमन साहब की तूती बोलती थी। श्री राम नवमी प्रसाद ने बताया कि वह और गांधी जी हाथी पर सवार होकर किसी गांव में किसान की शिकायतों का अध्ययन करने जा रहे थे।
जब लेखक भितिहरवा गांव में गए तो वहाँ पर श्री राम नवमी प्रसाद ने बताया अपने बारे में और गांधी जी के बारे में कि जब श्री राम नवमी प्रसाद और गांधी जी हाथी पर सवार होकर किसी गांव में किसानों की शिकायत सुनने जा रहे थे तो उस वक्त बहुत ज़्यादा कड़ी धूप थी और ये कड़ी धूप देखकर गांधी जी को ऐसा लगा कि इतनी कड़ी धूप है तो बचाओ बताओ यहाँ के जितने भी स्टूडेंट हैं, विद्यार्थी हैं, छोटे-छोटे बच्चे, ठीक, जो पढ़ने के लिए जाते हैं स्कूल में, उनको कितना ज़्यादा धूप लगता होगा। और यह देखकर जो है ना गांधी जी चंपारण में कुछ ग्रामीण विद्यालयों की स्थापना करना चाहते थे और थोड़ी दिन बाद ही उन्होंने तीनों गांव बड़हड़वा, मधुबन और भितिहरवा में आश्रम विद्यालय स्थापित कर दिया। ठीक, यहाँ पर आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जब राम श्री राम नवमी प्रसाद और गांधी जी जा रहे थे किसी दूसरे गांव में शिकायत सुनने के लिए किसानों का, तो उस वक्त बहुत ज़्यादा कड़ी धूप थी। तो ये देखकर गांधी जी के मन में एक ख्याल आया कि इतनी कड़ी धूप है तो इतनी कड़ी धूप में बच्चे पढ़ने के लिए जाते होंगे तो उनको कितना परेशानियाँ सहना पड़ रहा होगा। तो इसीलिए वो शिक्षा व्यवस्था पर ध्यान दिए गांधी जी और वो ग्रामीण विद्यालयों की स्थापना करना चाहते थे और थोड़े दिन में ही वो अपने लक्ष्य को पूरा किए और तीनों गांव बड़हड़वा, मधुबन और भितिहरवा में उन्होंने आश्रम विद्यालय स्थापित किया। ठीक, और गुजरात एवं महाराष्ट्र से बुलाए कार्यकर्ता को तीनों गांव में तैनात किया। गांधी जी जो है ना तीनों गांव में आश्रम विद्यालय बनवा दिए और गुजरात एवं महाराष्ट्र से वो कार्यकर्ता को बुलाए और तीनों गांव में तैनात कर दिए पढ़ाने के लिए और उन स्कूल का, उन विद्यालय का देख रेख करने के लिए। ठीक, तो देखिए आगे लिखा गया है कि विदेश में शिक्षा प्राप्त इंजीनियर श्री बवंजी गोखले और उनकी विदुषी पत्नी अव-, अवंतिका बाई गोखले ने बड़हड़वा का विद्यालय संभाला, साथ में देवदास गांधी भी थे। ठीक, जो बड़हड़वा का आश्रम विद्यालय था उसको आ, किसके हाथ में दे दिया गया, तो विदेश में शिक्षा प्राप्त इंजीनियर थे श्री बवंजी गोखले और उनकी पत्नी थी अवंतिका बाई गोखले। ये दोनों जन को दे दिया गया बड़हड़वा का आश्रम विद्यालय संभालने के लिए। ठीक है, और उनके साथ साथ थे देवदास गांधी। ये तीनों जन मिलकर जो है ना वो आश्रम विद्यालय जो कि बड़हड़वा में था उसको चलाने लगे। ठीक, और उसके बाद से मधुबन में जो आश्रम विद्यालय खोला गया था, तो देखिए मधुबन में गांधी जी ने गुजरात से नरहरि दास पारिख और उनकी पत्नी तथा अपने सेक्रेटरी महादेव देसाई को भेजा। कुछ दिन आचार्य कृपलानी भी वहाँ रहे थे। अब मधुबन में जो आश्रम विद्यालय स्थापित किया गया था, अब यहाँ पर इनको गांधी जो है ना, गांधी जी किसको भेजे, तो मधुबन में भेजे थे, मधुबन आश्रम विद्यालय में भेजे थे गुजरात से नरहरि दास पारिख और उनकी पत्नी, और यहाँ तक कि गांधी जी अपने सेक्रेटरी महादेव देसाई को मधुबन आश्रम विद्यालय में भेजे थे मधुबन मधुबन आश्रम विद्यालय चलाने के लिए। और यहाँ तक कुछ दिन आचार्य कृपलानी भी वहाँ रहे थे इस मधुबन आश्रम विद्यालय में। ठीक, आगे बढ़ते हैं। भितिहरवा के अध्यक्ष थे वयोवृद्ध डॉक्टर देव और सोमन जी, बाद में वहाँ पुंडलिक जी अध्यक्ष बन गए। उसके बाद बात आती है भितिहरवा की। भितिहरवा में जो आश्रम विद्यालय स्थापित हुआ था तो वहाँ के अध्यक्ष थे कौन? वयोवृद्ध डॉक्टर देव और सोमन जी। लेकिन बाद में वहाँ के अध्यक्ष बन गए पुंडलिक जी। याद रखिएगा पुंडलिक जी के बारे में आप लोग को आगे भी पढ़ना है, ठीक है। तो और स्वयं कस्तूरबा गांधी भी जो है ना भितिहरवा आश्रम में रही थी, ठीक। स्वयं कस्तूरबा गांधी वो आ, क्या था, भितिहरवा आश्रम विद्यालय में वो खुद काम कर रही थी। तो याद रखिएगा कौन थे बड़हड़वा आश्रम विद्यालय में कौन थे, याद रखना है आप लोगों को, ये श्री भवन जी गोखले और उनकी विदुषी पत्नी अवंतिका बाई। मधुबन में कौन था? तो नरहरि दास पारिक और उनकी पत्नी, यहाँ तक कि गांधी जी के सेक्रेटरी थे महादेव देसाई, ये मधुबन में, मधुबन का आश्रम विद्यालय संभाल रहे थे। और भितिहरवा में थे कौन? पुंडलिक जी, ठीक। और उनकी आप बोल सकते हैं पत्नी थी ना कस्तूरबा गांधी, हाँ कस्तूरबा गांधी भितिहरवा आश्रम को संभाल रही थी, ठीक। तो इस तरह था। और आगे बढ़ते हैं, देखिए लिखा गया है कि चंपारण के तत्कालीन अंग्रेज कलेक्टर को गांधी जी ने एक पत्र लिखा जिसमें शिक्षा मंत्री संबंधी उनके आदर्श पर प्रकाश पड़ता है। शिक्षा संबंधी, एक मिनट फिर से मैं यहाँ पर पढ़ दूँ। चंपारण के तत्कालीन अंग्रेज कलेक्टर को गांधी जी ने एक पत्र लिखा था। गांधी जी ने एक पत्र लिखा, चिट्ठी लिखे थे अंग्रेज कलेक्टर को, जिसमें शिक्षा संबंधी उनके आदर्श पर प्रकाश पड़ता है, यानी कि जिसमें वो शिक्षा संबंधी बातें किए थे, बातें लिखे थे उस पत्र में गांधी जी। आगे देखिए लिखा गया है कि मैं उसी भितिहरवा गांव में पहुंचता हूं जहां मुझे श्री पुंडलिक जी से मुलाकात होती है। यहां पर लेखक बोल रहे हैं कि मैं उसी भितिहरवा गांव में पहुंचता हूं जहां मुझे श्री पुंडलिक जी से मुलाकात होती है, जिसे गांधी जी ने बेलगांव से भितिहरवा आश्रम में बुलाया था बच्चों को पढ़ाने के लिए और ग्रामवासियों के दिल से भय दूर करने के लिए। बोल रहे हैं लेखक, मैं उसी श्री पुंडलिक जी से मुलाकात करता हूँ जिसको गांधी जी ने बेलगांव से भितिहरवा आश्रम में बुलाया था। भितिहरवा आश्रम विद्यालय में आप लोग को यहाँ पर बताई थी ना, भितिहरवा आश्रम विद्यालय में कौन आए थे? श्री पुंडलिक जी अध्यक्ष बने थे, ठीक है। तो वही बोला जा रहा है कि मैं उसी भितिहरवा गांव में गया। कौन बोल रहे हैं? लेखक बोल रहे हैं कि मैं उसी भितिहरवा गांव में पहुंचता हूं और मुझे श्री पुंडलिक जी से मुलाकात होती है, जिसको गांधी जी ने भितिहरवा आश्रम विद्यालय में बुलाया था बच्चों को पढ़ाने के लिए। और वही पुंडलिक जी ने कमरा दिखाया जहां बैठकर गांधी जी काम करते थे, और वह मेज, एक मिनट मैसेज हो गया है, वह मेज जिस पर शायद गांधी जी चिट्ठियां लिखा करते थे। पुंडलिक जी जो है ना, वो हमें वो कमरा दिखाए जहां बैठकर गांधी जी काम करते थे, और वो मेज़ दिखाए जहां पर शायद गांधी जी बैठकर चिट्ठियां लिखा करते थे। और ये जो कमरा है ना, ये जो आप बोल सकते हैं आश्रम, कमरा पहले आश्रम बोला जाता था, ठीक है। तो ये जो कमरा है या फिर आश्रम, ये एक मठ के नीचे था, ठीक है, एक मठ के नीचे ये आश्रम है। जब गांधी जी गांव में आए थे तो कोई भी आश्रय देने की हिम्मत नहीं करता। मठ के महंत महंत ने एक महुए के पेड़ के नीचे जगह दी, ठीक है। गांधी जी ने खटिया बिछाई और बाद में ये झोपड़ी बनाई गई। जब शुरुआत में गांधी जी आए थे चंपारण की धरती पर, तब उस वक्त गांधी जी को कोई भी जगह देने के लिए तैयार नहीं था, आश्रय देने के लिए कोई भी तैयार नहीं था, क्योंकि सब लोग डरता था, किसी के पास हिम्मत था ही नहीं, ठीक है। तो उस वक्त मठ के महंत ने एक महुए के पेड़ के पेड़ के नीचे गांधी जी को जगह दी और गांधी जी ने उसी महुए के पेड़ के नीचे खटिया बिछाई और वहीं पर रहना शुरू किए और फिर बाद में वहाँ पर एक झोपड़ी बनाई गई, ठीक। और उसी झोपड़ी में डॉक्टर देव आकर रहते थे और आश्रम भी चलाते थे, ठीक। लेकिन उस झोपड़ी को एमन साहब के कर्मचारियों ने जला दिया। लो, एमन साहब मैं आप लोगों को बताई ना याद रखने के लिए, एक मिनट, एमन साहब कहाँ के साहब थे? तो अमोलवा कोठी, मैं आप लोगों को शुरुआत में ही बताई थी, यहाँ पर शायद है अमोलवा कोठी, इधर बताई थी मैं आप लोगों को, हाँ ये अमोलवा कोठी के साहब का नाम था एमन, ठीक है। तो ये जो है एमन, ये थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब आदमी था, तो ये क्या किया, गांधी जी का जो झोपड़ी था, ठीक, वो जला दिया। एमन साहब के कर्मचारियों ने क्या कर दिया, गांधी जी के झोपड़ी को जला दिया। और फिर उसके बाद से क्या हुआ, जब जल गया झोपड़ी तो वहाँ पर एक खपड़ैल का भवन बन गया, ठीक, जिसे कस्तूरबा देखभाल करती। और गांधी जी मतलब ज़्यादातर वो बेतिया और मोतिहारी में ही रहते थे, ठीक, वहाँ पर नहीं रहते थे, खपड़ैल के भवन में नहीं रहते, ज़्यादातर बेतिया और मोतिहारी में ही रहते थे, ठीक। आगे बढ़ते हैं, कुंडली, एक मिनट, पुंडलिक जी, यहाँ पर कुंडलिक जी हो गया है। पुंडलिक जी के तीन चार शिष्य भी मिले, यहाँ पर टाइप गलत हो गया है, पुंडलिक जी रहेगा। पुंडलिक जी के तीन चार शिष्य भी मिले और पुंडलिक जी ने सन सत्रह के अपने रोचक अनुभव की कथाएं भी सुनाई, ठीक है। बोल रहे हैं लेखक कि मुझे पुंडलिक जी के तीन चार शिष्य यानी कि स्टूडेंट भी मिले जो हमें ढेर सारी बातें बताए। और यहाँ तक कि पुंडलिक पुंडलिक जी जो है ना, वो खुद उन्नीस सौ सत्रह के बारे में मतलब अपने अनुभव को बताए थे। एक दिन वो बता रहे हैं पुंडलिक जी कि एक दिन हेमंत साहब उनके आश्रम में आए, ठीक है, बोल रहे हैं पुंडलिक जी लेखक को बता रहे हैं, ठीक है, कि एक दिन हेमंत साहब जो थे वो आए थे, हेमंत नहीं एमन, एमन एमन, वो जो एमन था अमोलवा कोठी का साहब, उसका क्या नाम था, एमन, यहाँ पर हेमंत गलती से लिखा गया, एमन रहेगा। एक दिन एमन साहब पुंडलिक जी के आश्रम में आए। कायदा उस वक्त ये था ना कि जब भी भी गृहपति जब भी कोई आए, मतलब अंग्रेजी साहब कोई आए, तो गृहपति को उसके घोड़े के लगाम पकड़ने होते थे, ठीक है। यानी कि जिसके भी घर में अगर एमन साहब जाता तो उस का, उस घर का जो गृहपति है, जो मुखिया है आप बोल सकते हैं, उसको जाकर उस जो अंग्रेजी साहब एमन आया हुआ है उसका, उसके घोड़े का लगाम पकड़ना होता था, ठीक है। तो पुंडलिक जी के यहाँ आया था वो एमन साहब, ठीक है। तो पुंडलिक जी तो बोल दिए डायरेक्ट कि अगर एमन को आना है तो वो खुद चल कर मेरे पास आए, मैं नहीं जाऊंगा उसके घोड़े का लगाम पकड़ने के लिए, अगर उसको काम है तो वो खुद मेरे पास आए, ठीक है। और इस तरह जो है ना निर्भीकता के वजह से ही चंपारण का जो आप बोल सकते हैं सत्याग्रह वो संपन्न हुआ, तिनकठिया पद्धति खत्म हुई, ठीक, इसकी वजह से। और जो कि ये निर्भीकता, ये जो निडर है, मतलब डर के, अपने अंदर डर की भावना ना रखना, ये पुंडलिक जी गांधी जी से सीखे थे। और पुंडलिक जी पूरे भितिहरवा के जितने भी गांव, भितिहरवा गांव के जितने भी लोग थे उनको सिखाए थे निर्भीकता, जिसके वजह से वो तिनकठिया पद्धति समाप्त हुआ। आगे बढ़ते हैं, एक मिनट, हाँ आगे है कि समाचार पत्रों में गांधी जी इंक्वायरी के समाचार बहुत कम देते। समाचार पत्रों में गांधी जी इंक्वायरी के समाचार बहुत कम देते, एक भी वाक्य ऐसा नहीं लिखते जिसके तथ्य की उन्हें पूरी जानकारी ना हो। कोई भी ऐसा मतलब वाक्य, कोई भी ऐसा सेंटेंस नहीं लिखते थे गांधी जी जिसकी जानकारी पूरी सही सही जानकारी गांधी जी को ना हो। हर बात को तोलते वक्त, तोलते नहीं बोलते वक्त, हर बात, हर बात को बोलते वक्त स्वयं सत्यापन करते, बिना छानबीन किए किसी भी मामले पर वो कुछ भी नहीं लिखते थे और ना ही किसी मामले में पढ़ते थे। ये गांधी जी की खूबी थी। वो किसी की कही हुई बात पर विश्वास नहीं करते थे, खुद छानबीन करते, खुद सत्यापन करते, खुद जानकारी, उसकी सही जानकारी लेते, तब उस मामले में ये पढ़ते थे। ऐसे किसी भी तरह किसी को कुछ भी नहीं बोल देते थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। भितिहरवा के पास ही रामपुरवा है जहां ध्वस्त पड़े हैं दो अशोक स्तंभ, ठीक है। भितिहरवा के पास रामपुरवा है जो कि जहाँ पर अशोक स्तंभ, दो अशोक स्तंभ जो है ना ध्वस्त पड़े हैं, मिट्टी में मिले हैं। एक पर सिंह बना हुआ है यानी कि शेर, और दूसरे पर बैल बना हुआ है। शायद रामपुरवा कोई बौद्ध तीर्थ स्थल रहा हो। देखने से ऐसा लग रहा है लेखक को कि शायद ये जो रामपुरवा जगह है ये कोई बौद्ध तीर्थ स्थल रहा हो जहाँ पर दूसरे जगह के लोग घूमने के लिए आ रहे, पहले के ज़माने में आते होंगे, ठीक है। गंडक नदी के किनारे कई बौद्ध स्थल हैं जैसे कि कुशीनगर, लौरिया, नंदनगढ़, अरेराज, केसरिया, चानकीगढ़ और वैशाली। ये गंडक नदी के किनारे इतने सारे बौद्ध स्थल हैं जिसके बारे में आप लोगों को अब एक एक करके पढ़ना है। कुशीनगर के बारे में पढ़ना है, लौरिया, नंदनगढ़, अरेराज, केसरिया और जनकी, चानकीगढ़ और वैशाली, इन सब के बारे में अब एक एक करके पढ़ना है। देखिए
कुशीनगर के बारे में बताया गया है कि कुशीनगर गोरखपुर जिले में है, जहां गंडक को नारायणी कहा जाता है। ये जो गंडक नदी है, इस गंडक नदी को कुशीनगर में क्या कहा जाता है? नारायणी कहा जाता है। ये भी याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछता है, जो कि गोरखपुर जिले में था, लेकिन अब कुशीनगर जो है ना एक खुद स्वतंत्र जिला है। कुशीनगर क्या है? एक खुद डिस्ट्रिक्ट है, जिला है, अब बन चुका है। ठीक है, गंडक नदी के आसपास अनेक स्तूप बने, अनेक स्मारक बने हुए थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे क्या क्या लेखक देखें। गंडक के पूर्वी तट पर, अभी ये गए हैं लेखक तो सारा चीज़ बता रहे हैं। गंडक के पूर्वी तट पर बिहार में नंदनगढ़ का विशाल स्तूप प्राचीन स्थापत्य की अभूतपूर्व कृति है। ठीक, उनको विशाल स्तूप भी देखने को मिला था। इसका मुकाबला जावा का बर, बरबदूर का मंदिर ही कर सकता है। ये बहुत ही पुराना था। ये जो गंडक के पूर्वी तट पर नंदनगढ़ का विशाल स्तूप था ना, ये बहुत ही पुराना प्राचीन था, जिसका मुकाबला बरबदूर का मंदिर ही कर सकता था। मतलब ये जो स्तूप था बयासी फुट ऊंचे और पंद्रह फुट वृत्ताकार, इस स्तूप के शीर्ष स्थल के निकट मैंने वह स्थान देखा जहां एक छत एक छत्रकार स्मारक के भीतर काशी के बर्तन में भोजपत्र लिखी चौथी शताब्दी की एक बौद्ध पांडुलिपि पाई गई थी। ये लेखक बता रहे हैं कि इस स्तूप के निकट मैंने वो जगह देखा जहाँ एक छत्र छात्रकार जो है ना वो स्मारक के भीतर काशी के बर्तन में भोजपत्र पर लिखी हुई चौथी शताब्दी की एक बौद्ध पांडुलिपि पाई गई। ठीक है, और आगे देखिए, थोड़ी ही दूरी पर अशोक का बनाया हुआ लौरिया नंदनगढ़ का सिंह स्तंभ है, जहां पशुवध की मनाही है। और वहीं से कुछ दूरी पर अशोक का बनाया हुआ लौरिया नंदनगढ़ का सिंह स्तंभ है। नंदनगढ़ का एक सिंह यानी कि सिंह यानी कि शेर का स्तंभ है, जहां पशुवध की मनाही है, यानी कि पशु को मारने की मनाही की गई है। ठीक, पशु को आप मार नहीं सकते, कत्ल नहीं कर सकते। ठीक है, लौरिया नंदनगढ़ से ही एक नदी रामपुरवा और भितिहरवा होते हुए उत्तर में नेपाल के निकट भिख भिखनाठोरी तक जाती है। लौरिया नंदनगढ़ से ही एक नदी रामपुरवा और भितिहरवा होते हुए उत्तर में नेपाल के निकट भिखनाठोरी तक जाती है, याद रखिएगा, जिसका नाम है पेड़ई नदी। नहीं, पेड़ई नहीं, पंडई नदी। हाँ, एक मिनट, पंडई नदी। ठीक, ये पंडई नदी कहाँ तक जाती है? भिति, एक मिनट, हाँ, रामपुरवा और भितिहरवा से होते हुए उत्तर में नेपाल के निकट भिखनाठोरी तक जाती है ये पंडई नदी। ठीक है, और देखिए, शायद इसी के सहारे भगवान बुद्ध और बाद में अनेक भिक्षु लुम्बिनी और नेपाल जाते थे। शायद इसी नदी के सहारे जो है ना भगवान बुद्ध और अनेक भिक्षु लुम्बिनी और नेपाल जो है ना अनेक भिक्षु लुम्बिनी और नेपाल जाते थे। ठीक है, फाह्यान और वेन ह्वेन सांग भी इसी पद से आए थे। ऐसा माना जाता है कि इसी नदी के सहारे जो है ना फाह्यान और ह्वेन सांग भी आए थे। ठीक है,
लोरिया के दक्षिण में अरेराज, अरेराज के दक्षिण में केसरिया और फिर वैशाली, यहाँ पर पूर्ण विराम रहेगा, ठीक है। तो लौरिया के दक्षिण में क्या है? अरेराज, अरेराज के दक्षिण में केसरिया और फिर उसके बाद है वैशाली। और यही वो जगह है जहाँ से मतलब जिससे भगवान बुद्ध जो है ना अपनी अंतिम यात्रा पर गए थे, ठीक। और गणतंत्र लिच्छवियों की राजधानी वैशाली में अम्रपाली ने तथागत को अपना आम्रकानन समर्पित किया था। ये भी याद रखना है, यहाँ पर से भी ऑब्जेक्टिव पूछ देता है कि गणतंत्र लिच्छवियों की राजधानी उस वक्त क्या थी? तो वैशाली। वैशाली में अम्रपाली ने तथागत को अपना आम्रकानन समर्पित किया था। और इसी वैशाली में जैन धर्म के तेजस्वी तीर्थंकर भगवान महावीर का जन्म हुआ था। उसी वैशाली में भगवान महावीर का जन्म हुआ था, तेजस्वी तीर्थंकर थे, ठीक। और उसके बाद से अभी के जो जैन धर्म के लोग हैं वो मतलब उनको मतलब वो आप बोल सकते हैं कि इस वैशाली को जहाँ पर भगवान महावीर जैन धर्म के तेजस्वी तीर्थंकर थे भगवान महावीर, उनको जैन धर्म के लोग भूल चुके हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं। पं पंचनद के कुछ ऊपर तमसा नदी मिलती है, पंचनद के कुछ ऊपर तमसा नदी मिलती है, वही शायद वाल्मीकि आश्रम है, वहीं पर वाल्मीकि आश्रम है। अनेक ध्वस्त मूर्तियां बिखरी पड़ी है वहाँ पर। इस गंडक के सहारे सहारे चलिए तो एक सौ तिहत्तर मील की दूरी पर पटना के सामने सोनपुर के निकट गंडक गंगा के संगम पर हरिहर क्षेत्र मिलेगा, जहाँ कहते हैं गजग्राह, जहाँ कहते हैं गजग्राह युद्ध समाप्त हुआ, ठीक है। अगर आप इस गंडक नदी के सहारे सहारे चलेंगे तो एक सौ तिहत्तर मील दूरी पर पटना के सामने सोनपुर के निकट गंडक गंगा के संगम पर एक हरिहर क्षेत्र मिलेगा, जहां कहा जाता है कि यहीं पर इसी हरिहर क्षेत्र में गजग्राह युद्ध समाप्त हुआ था, ऐसा माना जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। वर्तमान और अतीत की आद्यंतहीन कड़ी है गंडक नदी। वर्तमान और अतीत की कौन सी कड़ी है गंडक नदी? तो आद्यंतहीन, ये भी याद रखना है। न जाने कितने महात्माओं और संतों ने इसके किनारे तप और तेज पाया है, ये भी देखें कितना बड़ा बात लिखा गया है। न जाने इसी गंडक नदी के किनारे, इसी गंडक नदी में न जाने कितने महात्माओं और संतों ने इस गंडक नदी के किनारे तप और तेज पाया। अब भवन नहीं, मंदिर नहीं, अब यहाँ पर इस गंडक नदी के किनारे अब कोई भवन नहीं, कोई मंदिर नहीं, क्योंकि इस गंडक नदी से बाढ़ हमेशा आया करते थे, आया करते हैं और पहले भी आया करते थे, और जितना भी भवन था, मंदिर था, वो ध्वस्त हो गया बाढ़ आने की वजह से। घाट नहीं, हवाई जहाज से गंडक घाटी के दोनों और दोनों ओर नाना आकृति के ताल दिख पड़ते हैं।
ना तो वहाँ पर अब भवन है, ना ही मंदिर है, ना और ना ही कोई घाट है, ठीक है, गंडक नदी के किनारे, क्योंकि वहाँ पर हमेशा बाढ़ आया करता है, जिसकी वजह से भवन, मंदिर, घाट वगैरह सब कुछ नष्ट हो गया। और हवाई जहाज़ से गंडक नदी के दोनों अगर देखा जाए तो नाना आकृति के ताल दिख पड़ते हैं, कहीं उथले तो कहीं गहरे, ठीक है। इन तालों को कहते हैं चौर और मन, ये भी याद रखना है। इन तालों को हवाई जहाज़ से अगर देखा जाए तो इस गंडक नदी के किनारे आप लोग को कई ताल दिखाई देंगे और जल इन तालों को क्या कहते हैं, चौर और मन। चौर उथले ताल है जिनमें पानी जाड़ों और गर्मियों में कम हो जाता है। ये चौर और मन जगह का नाम है ना, ताल है, ठीक है। तो चौर उथले ताल है जिनमें पानी जाड़ों और गर्मियों में कम हो जाता है और खेती भी होती है, लेकिन मन विशाल और गहरा ताल है, ठीक। ये उथला ताल है चौर, और मन क्या है, एक गहरा ताल है, विशाल और गहरा ताल, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ऐसा ही एक ताल है सरैया मन, जिसके जल का वैद्यक सिद्धांत के अनुसार शोध होता रहता है। बेतिया नगर से अनेक अमीर बीमार इस जल को घरों में मंगाते हैं। ये जो ताल है सरैया मन, इसका जल जो है ना बहुत ही ज़्यादा शुद्ध है और बहुत ज़्यादा स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, ठीक। और जो बड़े-बड़े अमीर लोग जब बीमार पड़ते हैं ना तो इसी सरैया मन के जल को घड़ों में मंगाते हैं ताकि पीकर स्वस्थ हो सके। सोचिए, सरैया मन का जल स्थिर है, किंतु गंडक नदी का जल तो सदियों से चंचल रहा है। गंडक घाटी योजना की नहरों के तटबंध जिन्हें लाखों मजदूर तैयार कर रहे हैं। अब जो है ना गंडक घाटी योजना के नहरों के तटबंध, अब तटबंध तैयार किया जा रहा है। लाखों लोग लाखों मजदूर मिलकर जो है ना नहरों के तटबंध को तैयार कर रहे हैं, ठीक। आगे देखिए लिखा गया है, एक होगी पश्चिमी नहर, ठीक, एक होगी पश्चिमी नहर 120 मील लंबी, जिसका साढ़े ग्यारह मील नेपाल में पड़ेंगे, साढ़े अड़सठ मील उत्तर प्रदेश यानी कि गो, गोरखपुर और देवरिया जिला आता है जिसमें, ठीक है। तो साढ़े अड़सठ मील उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी में और शेष बिहार के सारण जिले में। ये एक होगी पश्चिमी नहर, ये लाखों मजदूर मिलकर नहरों के तटबंध बना रहे हैं। तो ये जो नहर है पश्चिमी नहर 120 मील लंबी होगी, जिसके साढ़े ग्यारह मील नेपाल में पड़ पड़ेंगे और अड़सठ साढ़े अड़सठ मील जो है ना यूपी में, और शेष बचा हुआ जितना भी भाग है वो बिहार के सारण जिले में पड़ेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पूर्वी नहर की लंबाई 155 मील होगी। पूर्वी नहर की लंबाई कितनी होगी? तो 155 मील, जो कि नेपाल और तिरहुत के बीच आप बोल सकते हैं बटा हुआ रहेगा, ठीक। इसके अलावा नेपाल के लिए एक पावर हाउस भी बनेगा। भैंसा लोटन से यह निकलेगी और वहाँ लगभग तीन हज़ार फुट लंबा बराज बन रहा है। ठीक है, इसके अलावा नेपाल नेपाल के लिए एक पावर हाउस बनेगा जो कि भैंसा लोटन से निकलेगी। और यहाँ तक कि तीन हज़ार फुट जो है ना लंबा बराज बन रहा है, जिसके ऊपर से सड़क और ले, रेल ले जाए जाने की संभावना है। उस बराज से, बराज के ऊपर से सड़क और रेल ले जाए जाने की संभावना है। कुल मिलाकर इकतालीस पॉइंट चार नौ लाख एकड़ ज़मीन की आब, आबपाशी इन नहरों से होगी। ठीक है, कुल मिलाकर इकतालीस पॉइंट चार नौ लाख एकड़ ज़मीन का खर्चा होगा और कुल व्यय पैसों की खर्चा कितना, तो चालीस करोड़ लगभग लगेगा। ठीक, ये सारा चीज़ बनवाने में। ठीक, भैंसा और लोटन में भारतीय इंजीनियर जंगल के बीच इस नवीन जीवन केंद्र का निर्माण कर रहे हैं और इंजीनियर मुझे बराज और नहरों की टेक्निकल बातें समझा रहे थे। ये कौन बोल रहा है? लेखक बोल रहे हैं कि इंजीनियर वहाँ के, जब मैं गया था तो मुझे वहाँ के बराज के बारे में और नहरों के टेक्निकल बातें मुझे समझा रहे थे और लगे हुए थे काम पर। मैं मन ही मन नमस्कार करता हूँ इन इंजीनियरों को, इन विश्वकर्माओं को, मजदूरों को, जो भगवान के इस नूतन विराट रूप में विधाता है, जिनकी बुद्धि और परिश्रम की गाथा कवि और कलाकार अंकित करे या ना करे, लेकिन जिनकी बनाई मूर्तियों में प्राण का संचार प्राण का संचार होते ही सदियों से भग्न मंदिर ज्योतित हो उठेंगे। ठीक है, अब देखिए ये आप लोगों का लास्ट है। तो देखिए लिखा गया है कि o Sadanira, ओ चक्रा, यहाँ पर चक्रा रहेगा, ओ नारायणी, ओ महागंडक, ये सब गंडक नदी का नाम है। गंडक नदी को sadanira के नाम से भी जाना जाता है, चक्रा भी कहा जाता है, नारायणी भी और महागंडक भी कहा जाता है। ठीक, तो वही बोला जा रहा है कि o Sadanira, ओ चक्रा, ओ नारायणी, ओ महागंडक, युगों से दिन ही जनता इन विविध नामों से तुझे संबोधित करती ही रही है। एक मिनट, यहाँ पर थोड़ा गलत टाइप हो गया है। यहाँ पर ये बोला जा रहा है ना कि युगों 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 से जनता जो है ना, जितने भी लोग तुझे इन सभी नामों से संबोधित करते हैं, इन सभी नामों से तुझे पहचानते हैं, तुझे sadanira के नाम से भी लोग जानते हैं, पहचानते हैं, बुलाते हैं, चक्रा भी तुझे कहा जाता है, नारायणी भी जो है ना गंडक नदी का नाम है। ठीक, तो जनता जो है ना तुझे नारायणी के नाम से भी संबोधित करती है, यहाँ तक कि महागंडक भी तुझको कहा जाता है। पर आज तेरे पूजन के लिए जिस मंदिर की प्रतिष्ठा हो रही है उसकी नींव बहुत गहरी है, तो उसे ठुकरा ना पाएगी। अभी तक जितना भी चीज़ों को तुमने ठुकरा दिया, तेरे बाढ़ की वजह से तेरे आसपास का जो क्षेत्र है, मंदिर है, मठ है, वो सब ध्वस्त हो गया, नष्ट हो गया। लेकिन
अभी तेरे पूजन के लिए जिस मंदिर की प्रतिष्ठा हो रही है ना, उसकी नींव बहुत गहरी है, तू उसे ठुकरा ना पाएगी। तो यहाँ पर होता है आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट, लेकिन पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं, क्योंकि अभी लेखक यानी कि JagdishChandra Mathur के बारे में जानना बाकी है। इनके बारे में भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है, जिससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में देखने को मिलता है। ठीक, तो इनके बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं JagdishChandra Mathur के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है उसको। ठीक, तो चलिए।
तो ये रहा लेखक यानी कि JagdishChandra Mathur का इमेज, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और चलिए फटाफट इनके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। JagdishChandra Mathur का जन्म 16 जुलाई 1917 ईस्वी को हुआ था और निधन की बात कर लें तो 14 मई 1978 ईस्वी को, चौदह, सोलह जुलाई 1917 ईस्वी को ये पैदा हुए और कहाँ पर, तो यूपी के शाहजहाँपुर में, ठीक है। और इनका निधन यानी कि मौत हो गई थी 14 मई 1978 को, ठीक। फटाफट आगे बढ़ते हैं, शिक्षा की बात कर लें, ये कहाँ तक पढ़े थे। ये एमए किए थे, अंग्रेज़ी इनका ऑनर्स था इलाहाबाद विश्वविद्यालय से, ठीक। और 1941 में ये आईएससी परीक्षा उत्तीर्ण किए थे और प्रशिक्षण के लिए अमेरिका गए और उसके बाद बिहार में ये शिक्षा सचिव भी हुए थे, ये याद रखिएगा, बिहार में शिक्षा सचिव भी हुए थे JagdishChandra Mathur. कार्य की बात कर ले तो सन 1944 में बिहार के सुप्रसिद्ध सांस्कृतिक उत्सव वैशाली महोत्सव का बीजारोपण किया और ऑल इंडिया रेडियो में महानिदेशक रहे। ऑल इंडिया रेडियो में भी ये काम किए थे और फिर सूचना और प्रसारण मंत्रालय में हिंदी सलाहकार के पद पर भी ये काम किए थे, ठीक। सूचना और प्रसारण मंत्रालय में ये किस पोस्ट पर, तो हिंदी सलाहकार, हिंदी सलाहकार के पद पर भी ये काम किए थे, ठीक। और देखिए आगे लिखा है, हार्वर्ड विश्वविद्यालय के विजिटिंग फेलो रहने के अतिरिक्त ये अन्य अनेक महत्वपूर्ण कार्य से जुड़े थे, ठीक। और सम्मान तो देखिए विधा परिधि विधा वारिधि के उपाधि में विभूषित किया गया इनको JagdishChandra Mathur को, और यहाँ तक कि कालिदास अवार्ड, बिहार राज्यसभा पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया गया था। ये इनका क्या है सम्मान, मतलब इनको किस किस से सम्मानित किया गया ये सारा चीज़ बताया गया है। विधा वारिधि की उपाधि से विभूषित किया गया इनको और कालिदास अवार्ड मिला, यहाँ तक कि बिहार राज्यसभा पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया गया, ठीक। अब कृतियाँ की बात कर लें, ये क्या क्या लिखे, तो 1936 में इनका प्रथम एकांकी मेरी बार बांसुरी का मंचन व सरस्वती में प्रकाशन हुआ था। इनकी पहल इनका प्रथम एकांकी का क्या नाम था, मेरी बांसुरी। ये ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, याद रखना है आप लोगों को। 1936 में ये प्रकाशित हुआ था। कहाँ में, कहाँ पर, तो मेरी बांसुरी का मंचन और सरस्वती में प्रकाशन हुआ था, सरस्वती में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पांच एकांकी नाटकों का ये संग्रह भोर का तारा उन्नीस सौ छियालीस में प्रकाशित किए थे। पांच एकांकी नाटकों का, ठीक है, एक संग्रह था, यानी कि नाटकों का ये संग्रह, ऐसे संग्रह मतलब होता है सम्मिलित रूप, एक जगह इकट्ठा किया हुआ, ठीक है। भोर का तारा ये क्या है, नाटक है जो कि जगदीश चंद्र माथुर लिखे थे और इसको प्रकाशित किया गया है उन्नीस सौ छियालीस में। भोर का तारा क्या है, नाटक है, पांच एकांकी नाटकों का संग्रह, ठीक, जिसमें पांच नाटक शामिल है। और आगे है, इसके बाद ओ मेरे सपने मेरे श्रेष्ठ रंग एकांकी, ओ मेरे सपने प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ पचास में। और मेरे श्रेष्ठ रंग एकांकी, ये क्या था, मेरे श्रेष्ठ रंग एक एकांकी था। कोणार्क जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुआ, बंदी उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित हुआ, ये सब जगदीश चंद्र माथुर का लिखा हुआ है। शारदिया ये उन्नीस सौ उनसठ में प्रकाशित हुआ, पहला राजा उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रकाशित हुआ, दशरथ नंदन उन्नीस सौ चौहत्तर में, कुंवर सिंह की टेक उन्नीस सौ चौवन में और गगन सवारी उन्नीस सौ अंठावन के अलावा ये दो कठपुतली नाटक भी लिखे थे। इन सभी चीज़ों के अलावा इतनी सारी चीज़ें लिखे थे और उसके अलावा ये दो कठपुतली नाटक भी लिखे थे, ये भी आप लोगों को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, दस तस्वीरें और जिन्होंने जीना जाना में रेखा चित्र, ये रेखा चित्र भी लिखे थे जगदीश चंद्र माथुर। कौन कौन सा, एक दस, दस तस्वीरें ये रेखा चित्र है और जिन्होंने जीना जाना ये भी एक रेखा चित्र है जो कि जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा लिखा गया है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या लिखा गया है कि और संस्मरण है, यानी कि ये रेखा चित्र है, दस तस्वीरें ये क्या है, रेखा चित्र है और जिन्होंने जीना जाना ये क्या है, एक संस्मरण है, सॉरी ये रेखा चित्र नहीं है, ये क्या है, एक संस्मरण है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आगे लिखा गया है कि परंपराशील नाट्य उन्नीस सौ साठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ, उनकी समीक्षा दृष्टि का परिचायक और बहुजन संप्रेषण के माध्यम, जनसंचार और विशिष्ट पुस्तक और बोलते क्षण निबंध संग्रह, ठीक है। ये जो है ना जगदीश चंद्र माथुर का लिखा हुआ पुस्तक है, किताब है बहुजन संप्रेषण के माध्यम, और ये निबंध का संग्रह है, यानी कि निबंध का किताब है आप बोल सकते हैं। इसका क्या नाम है, बोलते क्षण, इसको जगदीश चंद्र माथुर ने लिखा था।
तो अब यहाँ पर होता है आप लोगों का फाइनली पूरी तरीके से चैप्टर नंबर सेवन जो है वो sadanira कंप्लीट, पूरे अच्छे तरीके से कंप्लीट हो गया ये चैप्टर। लेखक के बारे में भी समझ गए, पूरा चैप्टर भी समझ गए। अब यहाँ पर आप लोगों का फाइनली चैप्टर कंप्लीट हो गया, ठीक। तो कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, अभी तक लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर दे। अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दे, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब फटाफट कर ले। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।